हेलो नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है हमारी YouTube channel Nimi G Net Pro पे। दोस्तों आज की क्लास में हम पढ़ेंगे types of data and measurement scale के बारे में, जिसमें हम देखेंगे नॉमिनल स्केल क्या है, ऑर्डिनल स्केल, इंटरवल स्केल और रेशो स्केल क्या है। सबसे पहले हम इस टॉपिक के रिलेटेड थ्योरी को पढ़ेंगे। थ्योरी को पढ़ने के बाद हम मोस्ट इम्पॉर्टेंट कीवर्ड्स को देखेंगे। आप देखना उन कीवर्ड्स को देखने के बाद आपके क्वेश्चन कितनी आसानी से सॉल्व हो जाएंगे। और कल की क्लास में हम इसी टॉपिक के रिलेटेड प्रीवियस ईयर एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। इसी तरीके से हम सारे टॉपिक्स को कवर करेंगे। आप आने वाली सारी videos को ज़रूर देखना। इसके लिए आप हमारा channel Nimi G Net Pro जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आपको हमारी आने वाली videos का नोटिफिकेशन आसानी से मिल सके। चलिए दोस्तों अब हम करते हैं अपनी क्लास को स्टार्ट और पढ़ते हैं types of data and measurement scale के बारे में। Types of data and measurement scale. जो Measurement स्केल है मुख्य तौर पे इसकी फोर टाइप्स हैं। देखते हैं कौन कौन सी है। Nominal scale, ordinal scale, interval scale और रेशो स्केल। हमसे ये भी पूछा जा सकता है एग्जाम में कि जो Measurement स्केल है उनकी कितनी टाइप्स हैं, तो आपने याद रखनी है इसकी फोर टाइप्स हैं। इसको ना हम आसान भाषा में समझने की कोशिश करेंगे और हम आपको एक तरीके भी बताएंगे कि किस तरीके से आप इनको याद रख सकते हो। आगे पढ़ते हैं हम इनके बारे में। सबसे पहले देखते हैं हम नॉमिनल स्केल के बारे में। ठीक है, नॉमिनल स्केल क्या होता है? नॉमिनल स्केल में देखिए नंबर असाइंड टू रनर्स, इसमें क्या है, चीज़ों को नंबर से रिप्रेजेंट किया जाता है। ठीक है, देखिए ये राम है, ये श्याम है और ये संदीप है, हमने ये मान लिया। राम को सात नंबर से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, श्याम को आठ नंबर से रिप्रेजेंट कर रहे हैं और संदीप को तीन नंबर से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। इसी तरीके से जब हम फॉर्म फिल करते हैं एग्ज़ाम का, किसी भी एग्ज़ाम का फॉर्म फिल करते हैं, तो वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे लिखा होता है कि अगर आप मेल हैं तो एक पे टिक कीजिए, फीमेल हैं तो दो पे टिक कीजिए। देखिए जो हमारा UGC NET का एग्ज़ाम है, इसमें हमारे जो सब्जेक्ट हैं उनको भी कोड दिया हुआ है, उनको भी नंबर से रिप्रेजेंट किया हुआ है। जैसे इकोनॉमिक्स का एक कोड है, ठीक है, पॉलिटिकल साइंस का दो है, फिलोसफी का थ्री है। तो इस तरीके से इनको नंबर से रिप्रेजेंट किया जाता है। नॉमिनल स्केल यही होता है जिसमें हम नंबर से रिप्रेजेंट करते हैं। देखिए हम ना इसके नेम से ही आइडिया लगा सकते हैं, नॉमिनल मीन्स के नेम। ठीक है, इसमें थ्री एन का फॉर्मूला भी लगा सकते हैं हम। थ्री एन मीन्स पहला है नॉमिनल, दूसरा है नेम, तीसरा है नंबर। मतलब नॉमिनल स्केल में नेम को नंबर से रिप्रेजेंट किया जाता है। आई होप आपको समझ में आया होगा। आगे है ऑर्डिनल स्केल। ऑर्डिनल मतलब कि ऑर्डर में लगाना, हमें नेम से ही पता चल रहा है ना। देखिए रैंक ऑर्डर टू विनर्स, इसमें क्या है, रैंकिंग ऑर्डर्स में लगाते हैं हम चीज़ों को। जैसे जे राम है और जे श्याम है और जे संदीप है, है ना। तो जो राम है वो थर्ड प्लेस पे आया है और श्याम सेकंड पे है और संदीप फर्स्ट पे है। इनको क्या है, हम रैंकिंग ऑर्डर में लगा रहे हैं, ठीक है। जब हमने रैंकिंग ऑर्डर में लगाना है तो हम ऑर्डिनल स्केल को यूज़ करते हैं। आगे है इंटरवल स्केल। इंटरवल स्केल क्या होता है? इंटरवल स्केल जैसे हमें नेम से ही पता चल रहा है, मतलब के बीच में, है ना, इंटरवल। हमें हम मूवीज़ देखते हैं ना, वहाँ पे भी इंटरवल होता है ना बीच में, तो आप वहाँ से भी याद रख सकते हो। Performance rating on a scale, मतलब जीरो टू टेन के स्केल के बीच में जो हमारी रेटिंग हमें दी जाती है तो उसको हम कहते हैं इंटरवल स्केल। देखिए जब हम एग्ज़ाम में हमें ग्रेड मिलती है, जैसे जी राम है, राम को 8.2 ग्रेड मिली है और श्याम को 9.1 ग्रेड मिली है और उसके बाद है संदीप, संदीप को 9.6 ग्रेड है। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हो कि जो इंटरवल स्केल है इसमें हमें ग्रेड मिलती है। आगे है रेशो स्केल। रेशो स्केल में क्या होता है, जो चीज़ हमारे पास एक्चुअल में है हम उसी को ही रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे क्या राम है वो 15.2 किलोमीटर दौड़ा है तो हम 15.2 किलोमीटर ही कहेंगे, हम 15 किलोमीटर नहीं कहेंगे, हम 16 किलोमीटर नहीं, हम 15.2 किलोमीटर ही उसको कहेंगे। श्याम है वो 14.1 किलोमीटर दौड़ा है और संदीप 13.4 किलोमीटर दौड़ा है। तो इस तरीके से जो चीज़ें एक्चुअल में हैं हम उन्हीं को ही रिप्रेजेंट करेंगे। जैसे कि बारह बज के पाँच मिनट हो गए, ठीक है, हम ये नहीं कह सकते कि बारह बजे हैं, बारह, हम ये कहेंगे कि बारह बज के पाँच मिनट हुए हैं, मतलब कि हम एक्चुअल चीज़ को रिप्रेजेंट करेंगे। आई होप आपको समझ में आया होगा। आगे हम एग्जाम्पल देख लेते हैं इनके रिलेटेड। सबसे पहले नॉमिनल स्केल। नॉमिनल स्केल की एग्जाम्पल देखते हैं जिसमें जेंडर है, हम जेंडर को भी नंबर से रिप्रेजेंट करते हैं, रिलीजन को कर सकते हैं, पोस्ट, जैसे हम कोई पोस्ट फिल कर रहे हैं, ठीक है, पोस्ट फिल करने में देखिए हमारे पास काफ़ी वैकेंसीज हैं, एक नंबर की पे क्लर्क की है, दूसरे पे टीचर की है, तीसरे पे प्रिंसिपल की है, तो वहाँ पे हमने जो अपनी पोस्ट फिल करनी है वो हम नंबर टिक कर देंगे। क्लर्क के लिए कर रहे हैं तो एक नंबर टिक कर देंगे, टीचर के लिए कर रहे हैं तो दो नंबर टिक कर देंगे और प्रिंसिपल के लिए कर रहे हैं तो तीन नंबर टिक कर देंगे। आगे है एथनिक। आपने यही याद रखना है कि नॉमिनल स्केल में हम चीज़ों को नंबर से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। आगे है ऑर्डिनल। ऑर्डिनल स्केल में क्या है, जैसे सेटिस्फैक्शन। सेटिस्फैक्शन देखिए जब हम शॉपिंग करते हैं ऑनलाइन तो आगे हमारे आ, सामने ना कई बार पोल आते हैं कि आप हमारे प्रोडक्ट से बहुत खुश हो, ठीक है, आप कम खुश हो, आप उससे भी कम खुश हो, आप ना खुश हो, तो वहाँ पे वो चीज़ें हम टिक करते हैं। तो वहाँ पे ऑर्डर होता है, वो रैंकिंग ऑर्डर हम उसको देते हैं। जैसे हम वो नहीं देते हैं फाइव स्टार रैंकिंग देते हैं, four star ranking, three star ranking, तो वो इसी में आती हैं। एग्ज़ाम में ग्रेड होती है, पोजीशन इन क्लास। तो आगे है इंटरवल स्केल। इंटरवल स्केल में वही है, आईक्यू होता है, टेम्परेचर, स्कोर, सीजीपीए, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं रेशो स्केल के बारे में। रेशो स्केल में हमने आपको बताया था जो चीज़ें एक्चुअल में होती हैं हम उन्हीं को रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे हाइट है, किसी की हाइट पाँच फुट तीन इंच है तो हम उनको पाँच फुट तीन इंच में ही रिप्रेजेंट करेंगे। वेट अगर किसी का 58 केजी है तो हम 58 केजी ही बताएंगे, हम 60 किलो नहीं बता सकते। हम ये भी नहीं कह सकते कि लगभग 60 किलो है, नहीं, हम 58 ही बताएंगे। उसके बाद टाइम है, अगर बारह बज के दस मिनट हो रहे हैं तो हम बारह बज के दस मिनट ही कहेंगे, बारह नहीं कह सकते। उसके बाद एज है, देखिए रेशो स्केल वही है जिसमें हम एक्चुअल में चीज़ों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। I hope ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। अगर आप ये नोट्स लेना चाहते हो तो आप हमारा ऐप Nimi G Net इंस्टॉल कर सकते हो, जिसमें आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। अब हम पढ़ते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स के बारे में। आप देखना इन कीवर्ड्स को ध्यान में रख के आप अपने क्वेश्चंस को कितनी आसानी से सॉल्व कर पाओगे। हम कल की क्लास में इसी टॉपिक के रिलेटेड क्वेश्चंस को करेंगे, आप कल की क्लास भी ज़रूर देखना। देखिए सबसे पहले नॉमिनल, नॉमिनल स्केल में आपको क्या बताया था, चीज़ों को नेम से रिप्रेजेंट किया जाता है। इसमें क्या है, क्लासिफिकेशन की जाती है। एग्जाम्पल मेल फीमेल की, कार बाइक की, है ना, पोस्ट की, किसी भी चीज़ की वो क्लासिफिकेशन हो सकती है, उसको हम नंबर से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। आगे है ऑर्डिनल स्केल। ऑर्डिनल स्केल में क्लासिफिकेशन है और साथ में ऑर्डर है। हमें नेम से ही पता चल रहा है ना, ऑर्डिनल मतलब कि ऑर्डर, ठीक है। आगे जैसे जैसे हम आगे स्केल की तरफ बढ़ेंगे ना, तो जो पहले के स्केल की जो खूबियाँ आगे के स्केल में ऐड होती जाएंगी। आगे है इंटरवल स्केल। इंटरवल स्केल में क्या है, क्लासिफिकेशन भी है, ऑर्डर भी है और इक्वल यूनिट्स भी हैं। मतलब कि इसमें क्लासिफिकेशन भी करेंगे, ऑर्डर भी करेंगे और इक्वल यूनिट्स को भी देखेंगे। आगे है रेशो स्केल। रेशो स्केल में हम क्लासिफिकेशन को देखते हैं, ऑर्डर को देखते हैं, फिर इक्वल यूनिट्स को भी देखते हैं और उसके साथ एब्सोल्यूट जीरो को भी देखते हैं। मतलब कि जो चीज़ एक्चुअल में है हम उसी को ही रिप्रेजेंट करेंगे। आगे भी इन्हीं के बारे में बताया हुआ है, नॉमिनल स्केल, ऑर्डिनल स्केल और इंटरवल स्केल और रेशो स्केल के बारे में। अगर आप इन नोट्स को रीड करना चाहते हो, नोट्स को लेना चाहते हो, तो आप हमारा ऐप Nimi G Net install कर सकते हो, जिसमें आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। अगर आपकी कोई इंक्वायरी है तो आप हमसे व्हाट्सएप पे भी कांटेक्ट कर सकते हो। WhatsApp contact number description box में दिया हुआ है। हम कल की क्लास में इसी टॉपिक के रिलेटेड प्रीवियस ईयर एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। आप कल की क्लास भी ज़रूर देखना। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय दोस्तों।
दोस्तों, N T A U G C NET exam 2024 को देखते हुए हमने आप सभी के लिए एक स्पेशल सुपर बैच लॉन्च किया है, जिसमें पेपर फर्स्ट के रिलेटेड कंप्लीट स्टडी मटेरियल रहेगा। इस कोर्स में आपको क्या-क्या मिलेगा? नंबर वन पे all ten unit study notes रहेंगे जो हिंदी इंग्लिश में रहेंगे। नंबर टू पे all ten units recorded lectures रहेंगे। नंबर थ्री पे 2012 से दिसंबर 2023 तक all previous year question paper रहेंगे, वो विद आंसर टिक रहेंगे। नंबर फोर पे 2012 से 2023 तक यूनिट वाइज क्वेश्चन रहेंगे। नंबर फाइव पे 2012 से 2023 तक टॉपिक वाइज क्वेश्चन रहेंगे। और इसके साथ साथ आपको फाइव फ्री बोनस भी दिए जाएंगे और इसके भी अलावा आपको फाइव सुपर बोनस भी मिलेंगे। फुल इन्फॉर्मेशन आप जहाँ से रीड कर सकते हो और इसके लिए आप हमारा ऐप Nimi G Net install कर सकते हो। फुल डिटेल के लिए और किसी भी प्रॉब्लम के लिए आप हमसे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हो। वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐप का लिंक और व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है। Thank you दोस्तों।